Hello everyone, welcome to Arts Study Made Easy. Arts Study Made Easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। We have started political science series of class 6। This is the first lecture of chapter second, that is diversity and discrimination. तो आज हम लोग एक नए चैप्टर को शुरू करेंगे जो कि सेकेंड चैप्टर है क्लास 6 के पॉलिटिकल साइंस का। ये चैप्टर है diversity and discrimination. तो पिछले चैप्टर में हम लोगों ने diversity को समझ रखा है, जिसमें कि पूरे चैप्टर में ही हम लोगों ने diversity को ही समझा था, क्योंकि चैप्टर का नाम ही था अंडरस्टैंडिंग diversity. और आज हम लोग diversity को discrimination से लिंक करेंगे, और discrimination का मीनिंग होता है भेदभाव। तो अब इस चैप्टर में हम लोग diversity और discrimination दोनों को लिंक करके उसका क्या कंक्लूजन होगा उसको हम लोग देखेंगे। तो in the previous chapter you have discussed the meaning of diversity, ठीक है। Sometimes people who are different from others are teased, laughed at और not included in a certain activity और ग्रुप। तो कभी कभी क्या होता है, वैसे लोग जो आपसे थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है, अब वो किसी भी मामले में आपसे डिफरेंट हो सकते हैं, तो जो आपसे डिफरेंट है, जो आपसे अलग हैं, आपसे भिन्न हैं, तो उनको लोग क्या करते हैं, टीज करते हैं, यानी कि छेड़ देते हैं, परेशान कर देते हैं, उन पे हंस देते हैं, या उनको अपने साथ किसी एक्टिविटी में कोई भी ग्रुप में शामिल नहीं करते हैं। We feel hurt, angry, helpless और सैड। तो वैसे लोग जिनके साथ ऐसा होता है, हमारे साथ भी हो सकता है, तो क्या होगा, हम लोगों को एक तरह से दुख होगा, गुस्सा आएगा, मजबूर फील करेंगे, काफ़ी उदास फील करेंगे। When friends और others treat us in such a way, वैसे ही जैसे बताया गया ऊपर में, यानी कि हंसा जाए या शामिल नहीं किया जाए तो काफ़ी ज़्यादा दुख होगा। Have you ever wondered why this happen? कभी आपने सोचा है कि ये सब होता क्यों है? In this chapter we will try and explore how such experiences are related to the society we live in. तो इस चैप्टर में हम लोग यही देखेंगे कि ऐसा आखिर होता क्यों है हमारे सोसाइटी में जिसमें हम लोग रहते हैं, आखिर ये भेदभाव है क्या, क्यों होता है। We will look at how they are connected to the inequalities that exist around us. तो पिछले चैप्टर में हम लोग इनइक्वालिटी को देखे थे, यानी कि असमानता को। अगर आप पिछले चैप्टर के लेक्चर्स को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उसको देख सकते हैं। तो इनइक्वालिटी को देखे थे और इनइक्वालिटी से हम लोग इसको कनेक्ट करना का कोशिश करेंगे। मतलब अब difference and prejudice, here are many things that makes us what we are, how we live, the language we speak, what we eat, wear, the games we play and things we celebrate. तो ये जो दो चीज़ है, डिफरेंस यानी कि अंतर और प्रेजुडिस। प्रेजुडिस का मीनिंग होता है पक्षपात, यानी कि जो लोग आपके जैसा है उसका साथ देना और जो आपसे भिन्न है उसके साथ निगेटिव व्यवहार करना, वही प्रेजुडिस कहलाता है। तो ये जो अंतर, और अंतर क्या है, यानी कि आप और आपके आसपास में जो है तो उसमें अंतर होगा, तो अंतर तो समझ गया। और प्रेजुडिस क्या है, आप ही के जैसा जो है आप उसका समर्थन कर रहे हैं और जो आपसे अलग है, आपसे भिन्न है, उसका आप क्या कर रहे हैं, एक तरह से विरोध कर रहे हैं या उस पर हंस रहे हैं, तो वो प्रेजुडिस के अंदर आएगा।
तो प्रेजुडिस और डिफरेंस जो है ये हम लोगों को क्या करता है, इम्पैक्ट करता है किस किस चीज़ पे, हम लोगों के लाइफ पे, हम लोग कैसे रह रहे हैं, कौन सा भाषा बोल रहे हैं, ठीक है, क्या खा रहे हैं, क्या पहन रहे हैं, क्या गेम खेल रहे हैं, कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो ये सब एक तरह से डिफरेंस एंड प्रेजुडिस के कारण होता है। All of these are influenced both by the geography and history of the place where we live. और जितना भी एक्टिविटी होता है वो सब हमारे ज्योग्राफी और हिस्ट्री से लिंक्ड होता है। उसको हम लोग चैप्टर फर्स्ट में कनेक्ट करके देख चुके थे लद्दाख और केरला के एग्जाम्पल से। You will get an idea of how diverse India is. तो आपको इससे आइडिया लगेगा कि हम लोगों का इंडिया कितना ज़्यादा डाइवर्स है, यानी कि इंडिया में कितना ज़्यादा diversity है। If you look even briefly at the following statement, तो आप एक छोटे से स्टेटमेंट को भी अगर देखते हो तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि इंडिया कितना डाइवर्सिफाइड कंट्री है। तो there are 8 major religions in the world. तो आपको पता होना चाहिए कि पूरे विश्व में 8 बड़े बड़े रिलीजन है। छोटे छोटे कुछ रिलीजन हो सकते हैं, लेकिन मेजर रिलीजन यानी कि सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाला, सबसे ज़्यादा लोग सिर्फ आठ ही रिलीजन में है। And every single one of them is practised in India. और इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे आठों के आठों रिलीजन को प्रैक्टिस किया जाता है, यानी कि आठों के आठों रिलीजन के फॉलोअर यानी कि उनके मानने वाले लोग, उस धर्म के लोग इंडिया में रहते हैं। We have more than 1600 languages that are people's mother tongue and there are more than 100 dance forms. India में लगभग 1600 के आसपास में भाषाएं बोली जाती हैं जो लोगों का मदर टंग है, ठीक है, मदर टंग यानी कि मातृभाषा है 1600 के आसपास में। और यहाँ पे 100 से अधिक डांस फॉर्म्स है, यानी कि नृत्य करने का तरीका है, अलग अलग 100 से अधिक तरीका है इंडिया पे। तो आप देख सकते हैं इसी स्टेटमेंट से कि इंडिया कितना ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ को देख लीजिए आप, अफ्रीकन कंट्रीज़ को देख लीजिए, उसके बाद मिडिल ईस्ट वाले को देख लीजिए, ईस्टर्न कंट्री को देख लीजिए, आसियान देश को देखिए, जापान, सब जगह कहीं पे है तो क्रिश्चियनिटी है, कहीं है तो सिर्फ मुस्लिम है, या कहीं एक दो है क्रिश्चियन मुस्लिम है, कोई है तो सिर्फ बुद्धिस्ट कंट्री है, ठीक है, कहीं पे थोड़ा बहुत हिंदुइज्म है। लेकिन इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे 8 जो रिलीजन है, आठों के आठों रिलीजन को यहाँ पे प्रैक्टिस किया जाता है। किसी कंट्री का आप लैंग्वेज देखिए, पूरा इंग्लिश ही बोल रहा है, कोई पूरा जर्मन बोल रहा है, कोई पूरा लैटिन पे चल रहा है, लेकिन इंडिया में देखिए 1600 लैंग्वेज है। इससे आपको आइडिया लग सकता है कि कितने डाइवर्सिफाइड कंट्री में आप रह रहे हैं। Yet the diversity is not always celebrated. लेकिन इतना diversity होने के बाद इसको सेलिब्रेट नहीं किया जाता है, लोग इसको खुशी नहीं लेते हैं, बल्कि इसका काफ़ी ज़्यादा निगेटिव इम्पैक्ट पड़ जाता है कभी कभी, तो उसको हम लोग देखेंगे।
This is because we feel safe and secure with people who look, talk, dress and think like us. तो ये क्यों ऐसा होता है, हम लोग इसको सेलिब्रेट क्यों नहीं करते हैं, हम लोग खुश क्यों नहीं रहते हैं इस इतना diversity होने के कारण? क्योंकि हम लोग जो है वैसे लोगों के साथ सेफ फील नहीं करते हैं, उनके साथ घुल मिल नहीं पाते हैं जो हमारी तरह नहीं दिखते हैं, जो हमारी तरह बात नहीं करते हैं, जो हमारी तरह कपड़े नहीं पहनते हैं, जो हमारी तरह सोचते नहीं हैं, तो हम उनके साथ क्या करते हैं, घुल मिल नहीं पाते हैं। Sometimes when we meet people who are very different from us, तो कभी कभी क्या होता है, हम वो ऐसे लोगों से मिलते हैं जो हमसे काफ़ी अलग हैं। अब वो अलग किसी भी मामले में हो सकते हैं, दिखने में, कपड़ा पहनने में, बोलने में, ठीक है, सोचने में। तो वैसे लोग से जब हम लोग मिलते हैं तो क्या होता है, we may find them strange and unfamiliar. तो हम लोग उनको एक तरह से विदेशी की तरह मान लेते हैं, ठीक है, काफ़ी स्ट्रेंज मतलब ये यार अजीब आदमी है ऐसा सोचते हैं, अनफैमिलियर यानी कि अनजान व्यक्ति, ठीक है। तो वैसा हम लोगों के अंदर सोच डेवलप हो जाता है। At times we may not understand or know the reasons why they are different from others. कभी कभी क्या होता है, उस समस्या में उस समय पे हम लोग ये नहीं डिसाइड करते हैं कि आखिर ये आदमी हमसे अलग क्यों है। और people also form certain attitudes and opinions about others who are not like them. और जो लोग, कुछ लोग हैं ऐसे, सब लोग तो नहीं होते हैं, फिर भी मैक्सिमम जो लोग हैं वो अपना एक एटीट्यूड बना लेते हैं, अपना एक अलग ओपिनियन बना लेते हैं वैसे लोगों के प्रति जो उनके जैसा नहीं दिखते हैं। Some of these statements see villagers as ignorant and see people in city as money minded and lazy. तो आप एक स्टेटमेंट देख सकते हैं, कुछ स्टेटमेंट से ये पता चलता है कि गांव के जो लोग होते हैं उनसे आप बातचीत कीजिएगा ना, तो उनको ऐसा लगता है कि शहर के जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा मनी माइंडेड है, यानी कि उनके लिए पैसा ही सब कुछ है। गांव के लोग अपने आप को काफ़ी ज़्यादा सोशल फील करते हैं, सामाजिक फील करते हैं, काफ़ी ज़्यादा काइंड हार्टेड फील करते हैं, दयालु। लेकिन वो लोग समझते हैं कि सिटी के लोग सिर्फ मनी माइंडेड ही होते हैं, ये एक गलत भावना है उनके अंदर। वे लोग ये भी समझते हैं कि सिटी के लोग लेजी होते हैं, जबकि ये कहीं भी किसी भी हद में सही नहीं है। हो सकता है कि मेजोरिटी या बहुत कुछ ऐसे लोग हों जो उस टाइप के हों, लेकिन सारे लोग ऐसे नहीं है। तो ये जो माइंड मेकअप होता है ना, ये काफ़ी गलत है। तो when our opinions about certain people are always negative, तो जब हमारा ओपिनियन जो है, हमारा जो सोच है वो किसी खास ग्रुप के प्रति, किसी खास लोग के प्रति अगर निगेटिव हो जाएगा, जैसे कि हम लोग उनको लेजी देखने लगे, स्टिंगी देखने लगे, as some of these statement, then this people prejudice that we carry about them. तो अब जाके ये क्या हो जाता है, एक तरह से प्रेजुडिस हो जाता है जो आगे भी कैरी होते चला जाता है generation to generation. Prejudice means to judge other people negatively और सी देम एज इंफीरियर। तो प्रेजुडिस का मतलब वही होता है जो आपसे इंफीरियर है, यानी कि आपसे क्या है, असमान है, आपके जैसा नहीं है, उसको आप क्या करो, निगेटिवली फील कराओ, निगेटिवली एक तरह से देखो, निगेटिवली आप उसको जज करो, इसी को हम लोग प्रेजुडिस कहते हैं। तो when we think that only one particular way is the best and right way to do things, we often end up not respecting others. तो जब हम लोग ये सोच लेते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं यही तरीका सही है, जिस तरीके से हम खा रहे हैं वही खाने का तरीका सही है, जो हम पहन रहे हैं वही पहनने का तरीका सही है, तो हम लोग क्या करते हैं, जो उससे डिफरेंट करता है, who may prefer to do things differently, तो जो उससे डिफरेंट करता है उससे हम लोगों को क्या हो जाता है, निगेटिव जज कर लेते हैं उसको हम लोग, और उसके साथ एक तरह से भेदभाव करना शुरू कर देते हैं। एग्जाम्पल देखिए आप कि if we think English is the best language, अगर हम लोग को ये लगता है कि इंग्लिश जो है वो बेस्ट लैंग्वेज है and other languages are not important, और जो दूसरे लैंग्वेज है इंग्लिश के अलावा जो दूसरे लैंग्वेज है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं, we are judging these other languages negatively. तो एक तरह से हम लोग जज ही तो कर रहे हैं कि ये जो दूसरा लैंग्वेज है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंग्लिश इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे निगेटिव जज हो गया ना। इसका रिजल्ट ये होता है, as a result we might not respect people who speak languages other than English. अब इसका रिजल्ट ये होगा कि हम लोग इंग्लिश बोलेंगे तो इंग्लिश बोलने के अलावा जो भी लैंग्वेजेज है उसको बोलने वाले लोगों को हम रिस्पेक्ट ही नहीं करेंगे, जो कि काफ़ी गलत है। We can be prejudiced about many things. तो हम लोग क्या करेंगे, बहुत सारे चीज़ों में एक तरह से पक्षपात करने लगेंगे। People's religious beliefs, the color of their skin, the region they come from, the accent they speak in, the clothes they wear, etc. तो हम लोग इन सब मामलों में क्या करने लगेंगे, उन लोगों का धर्म क्या है, उन लोगों का स्किन का कलर क्या है, क्या है वे लोग गोरा है या काला है, वे लोग कहाँ से आते हैं, किस जगह से हैं, उन लोगों का बोलने का क्या तरीका है, कौन सा भाषा है, क्या एसेंट है उन लोगों का, कैसे कपड़े वे लोग पहनते हैं। तो इन सब बेसिस पे हम लोग उनको क्या करने लगेंगे, नेगेटिवली जज करने लगेंगे। Often our prejudices about others are so strong that we don't want to form friendship with them. हम लोगों का ये जो पक्षपात है, ये जो प्रेजुडिस है, इतना ज़्यादा हो जाता है कभी कभी कि हम लोग उस टाइप के लोगों से जो हमसे इंफीरियर हैं, जो हमसे डिफरेंट है, उनसे हम लोग कभी भी फ्रेंडशिप करना नहीं चाहते हैं। At times we may not even act in ways that hurt them. तो क्या कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हम लोग ऐसे तरीके से बिहेव कर देते हैं, ऐसा उन लोगों के साथ पक्षपात अपना कर लेते हैं कि उन लोगों को क्या होता है, दुख होता है। तो ये बिल्कुल भी गलत है, कहीं से भी ये सही नहीं है। आपको अगर आप इस लेक्चर को देख रहे हैं तो आप प्लीज़ ऐसा नहीं कीजिएगा और लोगों में शेयर कीजिए कि वो भी कभी भी discrimination नहीं करे, पक्षपात नहीं करे। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you for watching, stay tuned with us.